Logic building in 90 days के डे 5 में जो आज का क्वेश्चन था उसका नाम था Doremy's Paint 3, codeforces से लिया गया और आज इस वीडियो में उसके सोल्यूशन के बारे में हम डिस्कस करेंगे। सो, जिसने भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करी है पहले जाके सॉल्व कर लो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सो, <clears throat> प्रॉब्लम कह रही है कि एक एरे है जिसमें बी वन से लेके बी एन तक पॉजिटिव इंटीजर्स हैं। Is good if all the sums of two adjacent element are equal to the same value. More formally, the array is good if there exists k such that b1 plus b2, b2, b3, b4 ऐसे समथिंग आपके जो कॉन्जिक्यूटिव एलिमेंट है उनका समेशन बराबर है और वो कोई भी k हो सकता है, नो uh, मैटर, uh, कुछ भी हो सकता है। Now Doremi has an array A of length n. Now Doremi can permute its element, change their order. Permute का मतलब uh, सफल कर दिया, इधर उधर कर दिया एलिमेंट को। However, she wants determine if she can make the array good or not. Okay, so good array है अगर दो कॉन्जिक्यूटिव एलिमेंट्स का समेशन हमेशा बराबर हो। सो, क्या हम परम्यूट करके सफल करके कोई ऐसा एरे बना सकते हैं सच that वो गुड एरे हो। इनपुट दिया गया है, the input consist of multiple test cases. पहला T number of test cases है। Now first line of each test case contain n, n two से लेके हंड्रेड तक लाई कर रहे हैं। और सेकंड लाइन में मुझे एक एरे दिया गया है साइज, जहाँ पे ए वन से लेके एन तक एलिमेंट है और कोई भी पार्टिकुलर वैल्यू वन से लेके टेन टू पावर फाइव तक जा सकती है। हमें यस प्रिंट करना है if it is possible to make the array good, otherwise no. Same. तो बहुत लाइक नॉर्मल सा क्वेश्चन है। कह रहा है हमारे पास एक एरे है और एग्जाम्पल ही ले लेते हैं, जैसे एट नाइन कॉन्जिक्यूटिव एलिमेंट का समेशन देख लो, एट प्लस नाइन सेवनटीन, तो एक ही पेयर है, so that will always be good pair या गुड एरे मैं कह सकता हूँ। ओके, और यहाँ पे के की वैल्यू सेवनटीन आ गई है मेरी। नाउ नेक्स्ट देखते हैं one one two, one one two को अगर हम वन टू वन लिख दें तो इसका समेशन थ्री, यहाँ का समेशन थ्री, एक हमने बना लिया आंसर गुड हो गया और आंसर यस दे देना। एक्चुअली हमें बस यस और नो आंसर देना, हमें कोई एरे नहीं बतानी है कि उस वो एरे कैसी दिखेगी, बट हमें जस्ट यस और नो देना है। एक और है one one four five. Now you can see that क्या हम वन वन फोर फाइव को सफल करें? वन वन फोर फाइव तो नहीं है good array. Now one four one five still not a good array. One five one four ये सिक्स है, ये सिक्स है, बट ये फाइव है। सो, सारे जो कॉन्जिक्यूटिव एलिमेंट है उनका समेशन कोई के के बराबर नहीं है। यहाँ से हम क्या फिगर आउट कर सकते हैं, देखो यहाँ पे सिर्फ दो यूनिक एलिमेंट थे, तो हमने कुछ करके इसका अल्टरनेट ऑर्डर में रख के, नंबर्स को अल्टरनेट ऑर्डर में रख के हमने उसका समेशन किसी के के बराबर कर दिया। सेम यहाँ पे भी था, सिर्फ दो यूनिक एलिमेंट थे। यहाँ पे देखो यूनिक एलिमेंट तीन है, तो आप कभी भी किसी भी तरीके से आप स्वैप्स या सफल करके कॉन्जिक्यूटिव एलिमेंट्स का समेशन हमेशा बराबर नहीं निकाल सकते कि जितने भी आपके पास पेयर बने सबका समेशन आपका बराबर ही हो। सो वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा यहाँ पे। सो पहला हम यहाँ से देख पा रहे हैं कि <clears throat> यूनिक एलिमेंट लेस देन और इक्वल टू टू होना चाहिए, पहली चीज़। दूसरी चीज़, सपोज मेरे पास एक एलिमेंट ले लेते हैं one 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 four four, one तीन बार है, फोर दो बार है, तो मैं one four one four one करके इसको बना सकता हूँ, सबका समेशन फाइव है, ठीक है। मान लो फोर बराबर होता वन के, so one four one four one four, ये भी एक गुड एरे बन जाता। सपोज फोर एक ज़्यादा होता तो four one four one four one four, okay, चार और तीन ये भी हो जाता। फोर एक और ज़्यादा होता, अब ये हो गया है फाइव, तो मैं अगर हर फोर के बाद एक वन फिट करूँगा तो four one four one four one four और एक फोर बच जाएगा। सो हम देख पा रहे हैं कि पहली चीज़ पहली चीज़ अगर, और एक और चीज़ है, अगर एलिमेंट सिर्फ सिंगल सिंगल यूनिक एलिमेंट होता, जैसे मेरी एरे गिवन है कुछ ऐसी फाइव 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 फाइव, तो कॉन्जिक्यूटिव एलिमेंट्स का सम हमेशा टेन ही होता, बराबर ही होता। तो अगर यूनिक एलिमेंट मेरे वन है तो आंसर ऑलवेज ट्रू, यानी वो हमेशा गुड एरे होगा। अगर यूनिक एलिमेंट टू है तो दो केसेस बनते हैं। पहला, जो दोनों एलिमेंट्स का काउंट है, जो दोनों एलिमेंट्स का काउंट है वो कितना है। एक का काउंट अगर सेवन है, दूसरे का काउंट एट है, चल जाएगा। एक का काउंट अगर एट है, दूसरे का एट है, चल जाएगा। एक का काउंट नाइन है, दूसरे का एट है, ये भी चल जाएगा। यानी जो आपकी डिफरेंस है वो डिफरेंस एक का होना चाहिए या एक से कम का या ज़ीरो का डिफरेंस होना चाहिए। सो इन दोनों कंडीशन में भी आपका यस हो जाएगा और बाकी सारी कंडीशन में आप कोई भी ऐसी गुड एरे नहीं बना सकते। तो सिंपल सा क्वेश्चन है। अब हमें यहाँ पे यूनिक एलिमेंट्स के काउंट के बारे में बात हो रहा है, तो एक काम करते हैं, क्या हम यहाँ पे एक हैश सेट या डिक्शनरी बना लें, उसमें सारी यूनिक एलिमेंट रख लेते हैं। तो इसका कोड कर लेते हैं सिंपल। पहला तो बोला गया है टी है number of test cases, N है और एक एरे है। So let's code it. We have T, T is equal to int input. मैं पाइथन में कर रहा हूँ but Java C plus plus का कोड मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, नो वरीज। लूप चलाते हैं for I underscore in range T, हर बार एक एन लेंगे जो होगा इंट ऑफ इनपुट। एक काम करते हैं, एक एरे इनपुट ले लेते हैं, array is equal to list map int input dot split. Simple है, मेरे पास एक एरे गिवन है एट नाइन वन वन टू, ऐसे आपके पास एरे आएगी। एक काम करते हैं, एक हैश सेट बना लेते हैं या डिक्शनरी, आप पाइथन की भाषा में कहो डीपी नाम की एक डिक्शनरी बना लेते हैं। एरे से एक एक आइटम निकालते हैं और डीपी के आइटम में उसका काउंट रख लेते हैं। DP of item is equal to DP dot get, वो आइटम कितनी बार आया, ज़ीरो बार आया है या कितनी बार आया है, प्लस वन, उसका अकरेंस हम यहाँ पे रख लेंगे। ओके, अब मेरे पास आइटम भी आ चुका है। चेक कर लेते हैं कि अगर लेन ऑफ डीपी बराबर है वन के, इस केस में ऑलवेज यस।
ओके, ऑलवेज यस हो जाएगा। दूसरी कंडीशन है कि एलिफ अगर लेंथ ऑफ डीपी जो है मेरा ये दो के बराबर है तो मेरे पास दो कंडीशन होंगी, उन्हें हम चेक करेंगे। अगर ऐसा नहीं है, length of DP greater than two है, तो आंसर कभी पॉसिबल होगा ही नहीं। उस केस में हम simply we will put here no. Okay, अब दो के बारे में बात कर लेते हैं। मेरे पास दो एलिमेंट हैं <clears throat> और दोनों एलिमेंट का एक काउंट होगा। वैल्यूज़, इसको हम सारी वैल्यूज़ आ जाएंगी जो की पे पड़ी हैं। इसको अगर हम लिस्ट में कन्वर्ट करें, ओके, लिस्ट में कन्वर्ट करने के बाद लिस्ट हमारी निकल गई, हमारे पास दो एलिमेंट आ गए। बेसिकली करना क्या है आपको कि let me show you what I am trying to do. Suppose आपके पास एक डिक्शनरी बनी है जिसमें सेवन आपका पाँच बार आया है और सिक्स आपका चार बार आया, तो हम देखेंगे कि ये दोनों वैल्यू हमें बेसिकली चाहिए कि जो दोनों यूनिक एलिमेंट हैं उनका नंबर ऑफ ऑकरेंस कितना है, और दोनों को सब्ट्रैक्ट करके एब्सोल्यूट वैल्यू ले लेंगे, और ये absolute value should be less than और इक्वल टू वन। ठीक है, सो यहाँ पे सिंपल हम डी पी डॉट वैल्यूज से सारी वैल्यूज आ गई, दो वैल्यू बेसिकली आएंगी, लिस्ट में कन्वर्ट कर देंगे। और यहाँ पे मैं एक टेम्प नाम का वेरिएबल बनाता हूँ और लिस्ट जीरो को सब्ट्रैक्ट करता हूँ लिस्ट वन के साथ, एब्सोल्यूट ले लेता हूँ, और अगर ये टेम्प लेस देन और इक्वल टू वन है तो आई विल प्रिंट यस, यानी जो डिफरेंस है, वरना मैं प्रिंट नो। ओके, सो हो गया। Now let's run it on these test cases. Yes no no, ठीक है, आ गया। Now let's try to submit this. वैसे तो मैंने पहले ही कर दिया, बट फिर से कर लेते हैं। Submit the code, accepted. So solution accept हो चुके हैं। सो मिलते हैं डे सिक्स के वीडियोस में, तब तक के लिए बाय।